सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से।
जो होगा अच्छा होगा। स्वयं को ईश्वर पर छोड़ दो, अपने कर्म पर ध्यान दो। कर्म ऐसा जो स्वार्थ रहित, पाप रहित हो। नकारात्मक विचारों का आना तय है, परंतु यह आप पर निर्भर करता है कि आप उन्हें कितना महत्व देते हैं। अनुमान मन की कल्पना है और अनुभव जिंदगी का सबक है। सच्ची खुशी तभी होती है जब आपकी सोच, कथन और कर्म में समानता हो। आज का पंचांग बारह मई दो हज़ार चौबीस दिन रविवार, वैशाख मास के शुक्ल पक्ष के पंचमी तिथि रात्रि दो बजकर चार मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। आद्रा नामक नक्षत्र सुबह दस बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत पुनर्वसु नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय शाम पाँच बजकर सत्रह मिनट से छह बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर संतावन मिनट से बारह बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा मीन राशि पर सुबह पाँच बजकर पाँच मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत कर्क राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य मेष राशि पर रहेंगे। वृश्चिक राशि बारह मई दो हज़ार चौबीस दिन रविवार। आपको जीवन में आने वाली चीजों के प्रति अधिक जिम्मेदार रवैया अपनाना होगा। आप अपने पहले तय किए गए कार्यक्रम के अनुसार नहीं चल पाएंगे क्योंकि आपको कुछ अप्रत्याशित घटनाओं के कारण अपना कार्यक्रम बदलना पड़ सकता है। इस अप्रत्याशित घटना के कारण आपके छोटे अवधि के लगभग सभी कार्य प्रभावित होंगे। स्थितियां और घटनाएं इस प्रकार बदलेंगी कि आपको पहले से सोच समझ कर लिया गया फैसला भी बदलना पड़ सकता है। जो रिश्ते काम नहीं कर रहे हैं आप उनसे नाता तोड़ सकते हैं। दिल के मामलों में उदासीन महसूस कर रहे हैं, लेकिन आपका कार्य संबंधी जीवन बेहद संतुष्ट है। अपने कड़ी मेहनत से मिली पहचान का मजा लें। आपको एक सक्षम डीलर के रूप में देखा जा सकता है। कोई भी जोखिम लेने में संकोच न करें क्योंकि इसका परिणाम चमत्कारी रहेगा। धन से जुड़े हुए विषय आपकी सुस्त जिंदगी में उत्साह लाएंगे। मौके, संयोग या भाग्य जिसमें भी आपका विश्वास हो, आज आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अपने शरीर की थकान मिटाने और ऊर्जा स्तर को बढ़ाने के लिए आपको पूरे आराम की जरूरत है, नहीं तो शरीर की थकावट आपके मन में निराशावादिता को जन्म दे सकती है। व्यवसाय में मुनाफा आज कई व्यवसायियों के चेहरे पर खुशी ला सकता है। ऐसे माम ऐसे कामों में सहभागिता करने के लिए अच्छा समय है जिसमें युवा लोग जुड़े हों।
आपका साथी आपका भला सोचता है, इसीलिए कई बार आप पर गुस्सा भी कर बैठता है। उनके गुस्से पर नाराज होने से बेहतर यह होगा कि आप उनकी बातों को समझें। अगर आप खरीदारी पर जाएं तो ज़रूरत से ज़्यादा जेब ढीली करने से बचें। अगर आप अपने जीवन साथी की छोटी मोटी बातों को नज़रअंदाज करेंगे तो उन्हें बुरा लग सकता है। स्वास्थ्य को नज़रअंदाज करने से तनाव बढ़ना संभव है, इसीलिए डॉक्टरी सलाह आपके लिए कारगर सिद्ध हो सकती है। यह समय वाकई मेहनत और संघर्ष का फल है, जिससे आपको अच्छे परिणाम मिल रहे हैं। मीडिया मार्केटिंग और ऑनलाइन गतिविधियों में ध्यान रखना बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इन संदेशों के माध्यम से आप अपने व्यापार को बढ़ावा दे सकते हैं। फ़ोन कॉल के माध्यम से आने वाली सूचनाएं भी अत्यंत महत्वपूर्ण हो सकती हैं, इसीलिए समय समय पर अपने फ़ोन को जांचते रहें और अवसरों को ना छोड़ें। यह सभी आपके व्यवसाय में नई संभावनाओं को खोजने और उन्हें उठाने में मदद कर सकते हैं। किसी प्रकार की प्रॉपर्टी या जमीन संबंधित प्रभावशाली लोगों का साथ प्राप्त करना आपके लिए जरूरी होगा। लोगों को दिया उधार प्राप्त करने में या पैसों संबंधित निर्णय निर्माण हुए लोगों को दिया उधार प्राप्त करने में या पैसों संबंधित निर्माण हुई समस्याओं को दूर करने के लिए काफ़ी मेहनत करने की आवश्यकता होगी। फिलहाल केवल वर्तमान से जुड़ी बातों को महत्व देकर काम करने की आवश्यकता है। आर्थिक आवक भले ही सीमित मात्रा में बनी रहे, लेकिन आपकी हर एक जरूरत पूरी होने वाली है। काम की चिंता छोड़कर बनाई गई योजना के अनुसार काम करते रहना आवश्यक होगा। सावधानियाँ। इस समय अपने महत्वपूर्ण कार्यों को ही प्राथमिकता पर रखें, क्योंकि घर से संबंधित संबंधियों में क्योंकि घर में संबंधियों के आगमन से आपके कुछ महत्वपूर्ण काम छूट भी सकते हैं। कोई भी बड़ा निवेश करने से पहले उसके बारे में पूरी जानकारी अवश्य हासिल कर लें। बात करते हैं लव लाइफ की। आज के दिन बहुत अच्छा रहेगा। रोमांस के नाम पर आपकी मांगे तो बढ़ी है, लेकिन अपनी पार्टनर की भावनाओं की शक्ति और उनकी सहायता को काफ़ी कम करके आका है। अगर आप अपने रिश्ते के हिसाब से अपनी मांगों को देखेंगे तो पाएंगे कि वे आपकी पार्टनर की तुलना में कहीं ज़्यादा है। आज के समय का उपयोग अपनी थोड़े भावनात्मक होने के लिए करें। आज आप सामाजिक सर्कल से कट ऑफ करने और अकेले रहने के मूड में हैं। आपके बॉस या वरिष्ठ अधिकारी आपके काम की तारीफ करेंगे। रिश्ते में तनाव को जगह न दें, इससे रिश्तों में दरार आ सकती है। याद रखें, बेजान रिश्ते और बासी फूल जीवन को कभी भी महका नहीं सकती। अब समय है अपने पार्टनर के साथ कुछ शेयर करने का, और वो आपके लिए एक अच्छे सलाहकार के साथ साथ प्रेरणा का स्रोत भी साबित होगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज किसी खास से मुलाकात भी हो सकती है।
सबसे पहले उसे अच्छे से जानें और उसके बाद रिश्ते की शुरुआत करें। कुछ समय अपनी खुद के लिए भी जरूर निकालें। बात करते हैं करियर की। कई दिनों तक लगातार काम करने के बाद अब परिणाम का समय है। आप अपने कौशल का प्रदर्शन कर चुके हैं, जिससे आपके अधिकारी भी प्रभावित हैं। आज सरकारी एजेंसियां आज सरकारी एजेंसियां या बड़े निगम आपके लिए लाभ का संदेश लेकर आएंगी। जीतना सब कुछ नहीं होता, बल्कि जीतने का प्रयास करना सब कुछ है। ऐसा कुछ घटित हो सकता है जो बहुत अजीब सा या अतार्किक हो, लेकिन देखा जाए तो ये दिन लेकिन देखा जाए तो ये जीवन ही अपने आप में रहस्यमय है। जोखिम लेने में शर्म ना करें और जैसा आप परिणाम चाहते हैं वैसा काम करने के लिए तैयार रहें। जैसा हम खोजते हैं वैसा ही हमें मिलता भी है। आज के दिन विपणन के लिए बहुत ही कारगर साबित हो सकता है, जो कि आपके व्यवसाय को आगे की ओर ले जा सकता है। ये जरूरी है कि आप विपणन नीतियाँ बनाते हुए नया संगत निर्णय लें ताकि आप बेहतर नीतियाँ बना सकें। अगर आज आपने कोई कार्यशाला या सार्वजनिक समारोह अपने व्यवसाय को आगे ले जाने के लिए रखा हुआ है तो वो काफ़ी अच्छा रहेगा। जो भी संपर्क आप बनाएंगे वो आगे आने वाली समय में आपके लिए सफलता की कुंजी बनेंगे। बड़ा ऑर्डर आपके व्यवसाय के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है और आपको उसे और आपको इसे पूरा करने का मौका भी मिलने वाला है। इसके साथ ही यह एक अवसर हो सकता है अपनी काबिलियत और क्षमता को प्रदर्शन करने का क्षमता को प्रदर्शित करने का। व्यवसाय में गलती होने की आशंका समय समय पर होती है, लेकिन आप इसे पूरी तरह से रोक सकते हैं यदि आप और आपके टीम अपने काम में अधिक ध्यान देती हैं। फिलहाल आपको इस ऑर्डर को पूरा करने के लिए अपने सभी संसाधनों को संचारित करने की ज़रूरत है और सावधानी से काम करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अपने काम में अधिक समर्थन होने की भी नियमित रूप से काम की इसके अलावा अपने काम में अधिक समर्थ हों और नियमित रूप से काम के तरीकों और क्रियाओं का मूल्यांकन कर सकती हैं और गलतियों को रोकने के लिए भी उपाय अधिक हैं। बात करती हैं सेहत की। अपने शरीर के विकास के स्थान पर मानसिक विकास के बारे में सोचें। आप अपने आप को शारीरिक रूप से तो फिट रखते ही हैं, लेकिन अपने अत्यधिक काम करने वाले मन का उतना ध्यान नहीं रख पाते। शांति रखें, किसी ऐसे मनोरंजक कार्यकलाप में हिस्सा लें जिससे आपके मन को ताजगी का अनुभव हो। अपना कुछ समय खुद को भी दें। एकाग्र रहने और ध्यान की कोशिश करें। अपने कई दिशाओं में भागते हुए मन को शांति अपने कई दिशाओं में भागते हुए मन को कोशिश करके अपनी विचारों को एक दिशा देने की कोशिश करें। आज का उपाय, आज आप सूर्य भगवान जी को जल चढ़ाएं, शुभ रहेगा।
दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।